हेलो फ्रेंज तो आज की सेलेक्चर में आपके साथ सेरिंग करने वाला हूँ SYV.com semester 3 static subject को जिसे हम गुजराती में कहते हैं आकडा साथ आज की सेलेक्चर मैं आपके साथ में short sum solution कराने वाला हूँ जो की आपके exam के point of view से बहुत ही आएंपी रहने वाला है तो यहाँ पे कौन-कौन से short questions आने वाले अगर इस वीडियो को पूरा आप देखेंगे तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा और मैं आपको फिर सिक्वार सजेशन देना चाहूंगो ऐसे तो मैं लेटेश पेपर स्टाइल एंड मोस्ट आएंपी गोश्चन अल्रेड़ी अप्लोड कर दिये आप हमारी प्लेलिस में जाके चेकाउट कर सकते और एक्जाम रिलेटिड जो जो सम आने वाले उसकी रिगार्डिंग मैंने सब भी वीडियो अप्लोड किये प्लेलिस में जाके चेकाउट कर सकते मेरे पॉइंट ओप यू से आपको तैयारी करना चाहिए यूनिट नमबर फोर की जहां पर चैप्टर न दो आपको भी चैप्टर आप रेडि करना उसकी ठीरी रेडि करना उसका को सम और एक्स्टा कुछ तैयारी करना बिकोड़ आपके बीट में संडे आ चुका है तो आप यूनिट नमबर वन को भी रेडि कर सकते इस तरीके से अगर आप तयारी करेंगे तो डैम सियोर के आपको डरना नहीं और मैं चाहता हूँ अगर आप वीडियो पहली वा रहा हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सकाइब नहीं कियारा सब्सकाइब कर लीजिएगा विकोज वैं देखता हूँ जो एनालीटिकल वीडियो के अंदर काफी लोग हमारे वीडियो देख रहे हैं बड़ बहुत से लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सकाइब नहीं हमारे इस चैनल को सब्सकाइब कर ली जो मैं चाहता हूँ यह एक्जाम का टाम चला है यहां पिर शॉट सम गुजरात इनिवर्सिटी तुथाउज इनिस्टीन के पेपर का कम्प्लीट करा रहा हूं अगर आप इस वीडियो को देख लेंग दो इस ताइप के कोई भी सम होगे कोई भी इनिवर्सिटी में आयोंगे ताब उसे इजिली सॉल कर सकते हैं फर्स्ट अप ओर हमें सम को अच्छी तरीके से रेड करना हो कर रहे यहां पर लिखा इंगलिक मेडियम के अंदर फोर जियुमेट्रिबीशन में इस थ्री अद्वर्वावलिटी द्लाम द्वावलीटी है यह 3 और variance की value दी है 12 और कौन सा distribution है यह हमारा geometric distribution right find the probability of success success की आपको probability धूननी है गुजराती में कहेंगे गुरुतर वित्रन यहां रखना यहां पर क्या लिखा हुआ है गुरुतर वित्रन लिखा हुआ है गुरुतर वित्रन नो मध्यक अने विच्रन यहां पर मध्यक की value दी गई और विच्रन की value दी थी and 12 तो आपको धूनने को बोला है शपलतानी संभावना मेड़व तो I hope आप यहां पर समझ गयोंगे तो first of all हमें क्या करना होगा यहां पर कॉंसर distribution दिया हुआ है सर्ग जियोमैटिक distribution दिया हुआ है गुजराती में गुरुतर वित्रन तो जब गुरुतर वित्रन का sum solve करते तो वहां पर first of all हमें पता चलना चीए कि mean क्या होता है और variance के आउदत first of all आप यहां पर लिखेंगे मध्यक I hope आप समझ गे जिस हम English में कहते mean तो यहां पर geometric distribution के अंदर मध्यक को किसके दोरा indicate किया जाता है मध्यक को indicate किया जाता है Q upon P की दोरा right ना तो यहां तक तो आपको समझ में आ चुका हुगा second हमारे पास कौन सी value थी हमारे पास था variance यानि की विजरन था तो यहां पर आप easily write कर दीजिए विजरन और English में से हम कहेंगे variance I hope यहां तक आपको समझ में आ रहा होगा variance को हम किसके दोरा indicate करते है variance को हम indicate करते है Q upon P square के दोरा तो उमीद करता हुगा कि यहां तक आपको समझ में आ चुका हो comment box में write करके बताइएगा हमारे वीडियो आपके कितने helpful हो रहे है और next कौन सा वीडियो देखना चाहते उससे भी comment box में write करके बताइए तो हमारे पास mean की value दी हुई है mean यानि की माद ही कितना था हमारे पास 3 था तो आप यहां पर write कर दीजिए mean के place पर आपने 3 रख दिया and which one that means variance की value भी हमें दी गई कितनी दी हुई है 12 दी गई तो उमीद करता हूँ कि यहां तक आप समझ गे अब यह में क्या करना है variance की help लेनी है और हमें some को solve करना किस तरीके से help लेना है वो आपको बहुत सी ध्यान से समझना होगा क्या लिखा है q upon p square लिखा है ना तो मैं चाहूं तो इसका form change कर सकता हूँ q upon p square की जगा पर हमें p q upon square है ना तो p को two time लिख सकता हूँ ना p into p p square वोलू या फिर p into p वोलू दोनों की meaning क्या रहेगी same रहेगी यहां पर मैंने variance का form change कर दिया है और variance की value कितनी जी 12 तो आप यहां पर write कर दीजे 12 write ना तो अभी आप ध्यान से देखी क्या आपके पास किसी की value given है क्या क्या आपके पस q upon p की value given है क्या यह sir हमारे पस q upon p की value दी होई है कितनी है 3 है तो q upon p के place पे आपकी आपका 12 जो की आपका question था अभी क्या करना है पी जो है न डिवाइड में सामने क्या तो क्या हो जाएगा इंटू में हो जाएगा तो यहाँ पर similarly आप का अंसर हो जाएगा 3 is equal to 12P राइट ना हमें क्या solve करना है सफलता की संभाव ना ढूननी है तो यहाँ पर मैं पी solve करना पी की साथ में 12 जो इंटू में सामने आएगा तो क्या हो जाएगा तो यहाँ पर मैं राइट कर सकता हूं 3 upon 12 is equal to P table तो आपको आती होंगे 3 1 जा 3 3 4 जा 12 और इस तरीके से हमारे पास P की value कितनी आ चुकी 1 upon 4 और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आपका संभाव ना को सकसेस को हम किसके दोरा इंडिकेट करते हैं पी के दोरा बट भाई चांस एक्जाम के लिए थोड़ा सा एक्स्टा कोशन पूछ लेए तो मैं आपको और भी थोड़ा सजेस्ट कर देता हूं सफल्था की जगाँ पर निशफल्था लिखा होता सकसेस की जगाँ और फेल लिखा होता तो फेल को हम किसके दोरा इंडिकेट करते हैं तो Q का अंसर के से solve करना आपको आराम से यहां पर नीचे कितना लिखा है 4 में से एक चला गया कितना आ जाएगा 3 upon 4 इस तरीके से आप Q की वैलू ही solve कर सकते हैं फिर भी आपको अगर लोंगेस्ट में समसीखना तो इस तरीके से आप solve कर सकते हैं बड़ बाई चांस एक्जाम के अंदर थोड़ा कुछ आपसे और भी कुछ पूछ सकते हैं आपसे पूछ लेवे इसी सवाल के अंदर की प्राचल solve करो यह से हम इंग्लिस में कहते हैं पैरामेटर solve कर यह है तो ध्यान रखिए का हम कौन सा distribution सीख रहे हैं जियोमेट्टिक डिस्टिविशन गुछ राती में कहते हैं गुड़तर वित्रवार का प्राचल कोन होता है प्राचल होता है P तो P की वैल्यो कितनी थी 1 upon 4 और इस तरीके से आपका सम कम्पलीट हो जाएगा तो उम्मीद कर तो यहां पर आपने पूरा वीडियो देख लिया होगा और चैप्टर नमबर 6 में कोई भी स्वाट सम आप आएगा तो आप उसे इजली सॉल कर सकते और यहां पर ध्यान रखना है इसी के थेरी भी एक्जाम में ने आने वाली उसे भी आप याद कर लीजी के 100% हीरी आएगी एक सम और देख लेते हैं इसी चैप्टर का तो यहां पर आचुका है दूसरा सम अब यह किसका आचुका है रिन दीपदी वित्रण यह से हम इंग्लिस में कहते हैं नेगिटिव वाइनोमियल डिस्टिविशन इंग्लिस की अंदर यहां पर मीन की वैलू है हमारे पास 6 और वैरियांस की वैलू है 12 क्या डूरने आपको सफलता की संभाव ना सौल का नि यहां पर फिर से क्या निकाला आपको सक्सेस बर डिस्टिविशन चेंज हो चुगा यहां पर कौन सा डिस्टिविशन है नेगेटीव वाइनोमियल गुझरा अतीम कहेंगे रिन-hdी- मध्यक को किसकी दौरा इंडिकेट करते हैं ? सर Indyकेट करते हैं एन Q upon P की दौरा I hope आप समझ के फिर हमें यहाँ पर किसकी वैलु लिखनी होगी सर यहां पर लिखना होगा हमें विचरन जिसके विचरन को इंग्लीष में ंग्लीष में कहेंगे वैर्यांट तो variance को किसके दोरा indicate करते है शिव upon में p square हो जाएगा and q upon में p square चेक कर लेते कौन कौन सी value given है हमारे पास क्या आपके पास mean यानि कि मध्यक दिया हुआ या सर हमारे पास दिया हुआ कितना दिया हुआ 6 तो आप यहाँ पे write कर लिजिए 6 तो यह आगे आपके main की value right फिर दिख लेती यहाँ पर क्या आपके बस which run यानि की variance की value दी है क्या यह सर्थ variance की value दी है which run हमारे पास है कितना है हमारे पास which run 12 तो आप write कर लिजिए 12 अब भी आपको समझाये तो जब भी step कर समाएगा आपको हमेशा किसका form change कर देना है हमेशा change करेंगे हम which run का form change कर देतें तो यहाँ पर n q upon p square लिखा है न तो मैं चाहूं तो h पर mathematics p square को क्या लिख सकता हूँ p into p लिख सकता हूँ न because p square वोलू या फिर p into p वोलू दोनों की meaning क्या रहेगी same रहेगी is equal to which run कितना था हमारे पास 12 अब ध्यान से देखिएगा क्या आपके पास n q upon p की वैलू दी है क्या ध्यान से देखिए क्या आपके पास n q upon p की वैलू है yes sir n q upon p की वैलू हमारे पास d हूई है कितनी d हूई है 6 तो बहरी कुर्ट तो आप यहाँ पर write कर दीजे 6 अपन में क्या था पी तो पी का पी रहेगा सामने क्या गया 12 अभी क्या करना हमको पी जो है वो डिवाइड में सामने गया तो इंटू में हो जाएगा तो यहाँ पर आपका अनसरा जाएगा 6 is equal to 12 p उमीद करता हूँ कि यहाँ तक आप समझ गी होंगा आपको कोई doubts नहीं होगा फिर भी कोई doubts रहे तो comment box में write करके बताईगा और हमारे वीडियो कितने helpful हो रहे है उससे भी comment box में write करके बताईगा मैं चाहता हूँ यह exam का time चला है maximum logo तक हमारे यह channel पहुंशना चाहिए maximum logo त table तो आपको आते ही है 6 वंजा 6 6 तूजट 12 तो P की value कितने आगई आपर 1 upon 2 तरीके से आपका sum complete हो चुका है because यहाँ पे आपसे पूछा था सफलता की संभावना that means success की संभावना पूछी success को किसके दोरा indicate करते P की दोरा अभी थोड़ा extra और भी सिखा देता हूँ आपको अ एक गया तो कितना आगया एक वटे दो तो यह आचुकि आपकी निसफलता की संभावना that means failure की probability right अब भाही चांस exam में इसी questions की अंदर आपसे प्राचल पूछ ले जैसा कि मैं आपको last time अभी आपको समझा दिये था प्राचल को English में क्या कहते हैं parameter कहते हैं तो आपको but हमारे पास क्या नहीं है and नहीं है तो मैं आपको and solve करना भी सिखा तो य चांस exam में and भी आपस पूछा जा सकता है तो and किस तरीके से solve करेंगी या तो आप मद्यक में value रख दो या तो में value को arrange कर दो या फिर variance में value को arrange कर दो यहां पर easy रहेगा mean बाला आप चाहें तो variance में भी arrange कर सकते answer वही आएगा कोई problem नहीं में mean में arrange करके आपको दिखा देता हूं तो हमारे पास mean क्या था mean की value है आपके पास and q upon में p is equal to 6 जहां पर आपके पास q की value है yes sir आ चुका है 1 upon 2 क्या आपके पास p की value yes sir हमारे पास आ चुका है 1 upon 2 तो arrange कर दो ना किसका इंतिजार कर तो एन इंटू क्योंकि प्लेस पी कितना रग दो 1 upon 2 और पी के प्लेस पे भी कितना रग दो 1 upon 2 और इस इक्वल टू सामने सदावार के आएगा 6 और यहां पे 2 से 2 क्या हो गया cut हो गया तो एन इंटू 1 एन का multiply 1 के साथ कर दो आएगा n ही आएगा तो यहां पर आपका answer आ n is equal to 6 और इस तरीके से complete हो जोका है पूरा का पूरा सम अगर आपकी exam के अंदर success that means सफलता पूछा जाए निसफलता यानि की failure पूछा जाए प्राचल यानि की parameter पूछा जाए या फिर आपसे n की value पूछी जाए तो आप किसी भी सम को easily solve कर सकते हैं तो अमीद करते हो यह video क्लिक काफी helpful वना होगा मैं चाहतो इस video को maximum अपने सभी friends के बीच में sharing कर दीजे शो मिलते हैं next lecture में next video के साथ तब तक क्लिश अभी को thank you very much and wish you all the best for your exam